नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं Sujeet Kumar incredible IAS academy में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज का वीडियो जो है बहुत ही स्पेशल है। दोस्तों, एक बात इस वीडियो को बनाने से पहले आपको समझा दूँ कि पढ़ना इंपॉर्टेंट नहीं है कि कितना पढ़ना है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट जरूर है कि उतना ही पढ़ना है जिससे कि आसानी से पास किया जा सके। जब तक ये दिमाग में नहीं आएगी तब तक प्रीलिम्स पास करना बहुत ही मुश्किल है। आज का जो वीडियो है ये भारत सरकार की योजना है। यहां से हमेशा दो नंबर का क्वेश्चन पूछता है, हर exam में पूछता है। अब योजना तो भारत सरकार की बहुत सारी है, एक लंबी लिस्ट है योजना की। अब इनमें से कौन सी योजना है जिसपे आयोग की नजर होगी? तो इसमें उसी योजना पे आयोग की नजर होगी जिसमें संपूर्ण मानव जाति के उद्धार के लिए, कल्याण के लिए बताया हुआ हो। और स्पेशली जिस स्टेट का आप exam देने जा रहे हैं उस स्टेट यानी उस स्टेट के पीसीएस से जो भी योजना कनेक्ट है वो योजना इंपॉर्टेंट हो जाएगी, और साथ-साथ में वो योजना इंपॉर्टेंट हो जाएगी जो आज के डेट में सबसे ज्यादा चर्चा में रह गया है। तो इन तीन तरीके की योजना को आप अपने दिमाग में रखिएगा तो आसानी से उन, उन सैकड़ों योजनाओं में उन कुछ योजनाओं को निकाल लीजिएगा जो उस पर आयोग की नजर होती है। मेरी कोशिश यही है, इससे पहले जो है बिहार सरकार की योजना मैंने दे दिया हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, वहां से जाके आप उसको देख सकते हैं। ये दोनों अगर कर लेते हैं तो आसानी से चार पांच नंबर आपका आ जाएगा। और इस टाइम में एक एक नंबर पे फाइट है, जहां पे चार नंबर आपका सिक्योर है, बस आधा घंटा आसानी से पढ़िए तो क्या दिक्कत है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे प्रेस कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली योजना जो है वो है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। ये मुद्रा है क्या? Micro units development and refinance agency, इसी को कहते हैं मुद्रा। तो ध्यान रखिएगा मुद्रा का कभी-कभी डिफिनेशन भी पूछ देता है, ध्यान रखिएगा। Micro micro units development and refinance agency, इसको ध्यान रखिएगा। इसकी शुरुआत कब की गई थी, इस पॉइंट को याद रखिएगा, अप्रैल 2015, बस 2015 ध्यान रखिएगा। अब इसकी नोडल मंत्रालय वित्त मंत्रालय है, इसकी स्वामित्व जो है सिडबी के पास में है। इसका उद्देश्य क्या है, ये उद्देश्य याद रखिए। इसमें दो चीज याद रखिएगा, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना कब शुरुआत की गई थी और इसका उद्देश्य क्या था। तो माइक्रो फाइनेंस के माध्यम से सामाजिक पिरामिड के जो सबसे निचले वर्ग हैं जिसके आय का सृजन का अवसर देना था, और सूक्ष्म उद्यमियों को 10 लाख तक का ऋण देना था उच्च, और ये ऋण जो है आरबीआई और वाणिज्यिक वित्त बैंक और सहकारी बैंक और एमएफआई एनबीसी के द्वारा किया जाएगा। तो दो चीज में याद रखिएगा, इसका उद्देश्य क्या था, तो माइक्रो फाइनेंस के उद्यमी को सामाजिक पिरामिड के निचले वर्ग को आय का क्या करना था, सृजन करना था, बढ़ावा देना था, एक अवसर देना था। और इसमें जो सूक्ष्म उद्यमियों को 10 लाख रुपए तक का ऋण देना था। तो जो इंपॉर्टेंट है उसको सर्किल करो, उसको ध्यान रखिएगा। और ये ऋण जो है आरबीआई, वाणिज्यिक बैंक सहकारी बैंक, एमएफआई, एनबीसी के द्वारा दिया जाएगा। तीन प्रकार के ऋण की इसमें व्यवस्था की गई है। शिशु के लिए जो है इसमें कितना दिया जाएगा, तो ध्यान रखिएगा पचास हजार तक, शिशु के लिए पचास हजार तक, किशोर के लिए पचास हजार से पांच लाख तक और तरुण के लिए जो है पांच लाख से दस लाख रुपए तक का ऋण देना था। तो तीनों चीज इंपॉर्टेंट रखिएगा। शिशु के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये योजना है तो पचास हजार, उसके बाद किशोर के लिए तो पचास हजार से पांच लाख और किशोर के बाद वाली अवस्था के लिए यानी तरुण अवस्था के लिए पांच लाख से दस लाख तक है। तो एक चीज यहां पे ये इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, इसका स्वामित्व जो है किसके पास में है, तो सिडबी के पास में है। मुद्रा का फुल फॉर्म क्या होता है, तो micro units development and refinance agency. और इसकी शुरुआत जो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की की गई थी तो अप्रैल 2015 को की गई थी। और इसका उद्देश्य क्या था, तो सूक्ष्म उद्यमियों को 10 लाख तक का ऋण प्रदान करना था। कौन कौन करेगी, तो आरबीआई, वाणिज्यिक बैंक, सहकारी बैंक, एमएफआई, एनबीसी के द्वारा। तो ये कुछ पॉइंट जो है आप अपने दिमाग में आज रिकॉर्ड कर लीजिए। ज्यादा दिमाग पे प्रेशर मत दीजिएगा, जितना ज्यादा बार हो सके इसको सुनिए, आपके दिमाग में खुद जो है रिकॉल हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट योजना जो है अटल पेंशन योजना, इसकी घोषणा कब की गई है, तो 2015 और 16 के बजट में की गया था। ध्यान रखिएगा 2015 और 16 के बजट में शुरू की गया था अटल पेंशन योजना। ये क्या है, असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों हेतु पेंशन की योजना। जो असंगठित क्षेत्र है उसके श्रमिक जो है उसके पेंशन की योजना अटल पेंशन योजना की गई है। पेंशन फंड नियामक एवं प्राधिकरण यानी कि पीएफआरडीए के द्वारा जो है प्रसारित है और ये योजना का अंशदान और अवधि जो है आधार पेंशन प्रदान करेगी। ये योजना का आधार 60 वर्ष के बाद प्रति माह डेढ़ हजार तक का न्यूनतम पेंशन दिया जाएगा। ध्यान रखिएगा 60 वर्ष के बाद प्रति माह यानी हर महीने जो है डेढ़ हजार रुपया का न्यूनतम एक कम से कम जो है पेंशन गारंटी योजना दी जाएगी और कुल योगदान 50% या फिर एक हजार रुपया प्रति वर्ष सरकार जो है प्रत्येक को 2015-16 से 2020 तक ये प्रदान करेंगी। कोई भी भारतीय नागरिक इसके पात्र हो सकता है जिसकी उम्र 18 से 40 वर्ष तक होगा। तो 2020 तक का टारगेट है, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो गया। अब इसमें क्या इंपॉर्टेंट है जो आपको ही रखना, जानना सब है लेकिन जिसको दिमाग में रखना। सबसे पहले कि अटल पेंशन योजना की घोषणा कब की गई थी, तो ध्यान रखिएगा इसकी शुरुआत 2015-16 के बजट में की गई थी। किस क्षेत्र में की गई थी, तो असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों के लिए की गई था। एक इसके साथ साथ में यह चीज याद रखिएगा, इस योजना का आधार 60 वर्ष के बाद प्रति माह डेढ़ हजार रुपया है, जो कि सबसे कम न्यूनतम पेंशन गारंटी है। 60 वर्ष के बाद आपको डेढ़ हजार रुपया देना पड़ेगा। इसके लिए जो है सरकार 50% या फिर एक हजार, इसका योगदान जो है कुल योगदान 50% या एक हजार रुपये प्रति वर्ष सरकार को जो 2015-16 में से 2020 तक प्रदान करेगी। और ये किनको मिलेगी, तो वो नागरिक इसके पात्र होगा जिसकी उम्र 18 से 40 वर्ष। ध्यान रखिएगा ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, 18 से 40 वर्ष तक।
के लिए इसके पात्र होंगे, इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। 40 वर्ष के बाद वाले नहीं कर सकते और 18 वर्ष से पहले वाले नहीं कर सकते, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है तीसरा, खेलो इंडिया। इसके तहत खेलो इंडिया यूथ गेम का आयोजन किया जाता है। इसकी शुरुआत 2017 में की गई थी, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। और यह खेल विकास हेतु राष्ट्रीय कार्यक्रम यानी कि खेलों को बढ़ावा देना है। जिस तरीके से हमारी पॉपुलेशन चाइना से कम है, लेकिन खेल में कोई भी गेम ले लीजिए, ओलंपिक तक का गेम ले लीजिए, तो हम जो है ओलंपिक में सबसे निचले पायदान पे रहते हैं अगर चाइना की दृष्टि से देखा जाए, और चाइना टॉप पे रहता है, जबकि उसकी जनसंख्या हमारी जनसंख्या में कोई ज्यादा का फासला नहीं है। तो इसके लिए एक बढ़ावा दिया गया कि खेलो इंडिया, तो ध्यान रखिएगा ये इंपॉर्टेंट है, 2017 में शुरू किया गया था। राजीव गांधी खेल प्राधिकरण और Arjun infrastructure scheme national sports talent search योजना को खेलो इंडिया में विलय किया गया। तो कौन-कौन को विलय किया गया ध्यान रखिएगा, राजीव गांधी खेल अभियान, उसके बाद में अर्जुन इंफ्रास्ट्रक्चर स्कीम और नेशनल स्पोर्ट टैलेंट रिसर्च योजना को खेल इंडिया में विलय कर दिया गया है नोडल मंत्रालय, युवा कार्यक्रम और खेल मंत्रालय के द्वारा। और इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है प्रतिभा की पहचान करना, एक लाइन में बस खेल अवसंरचना का निर्माण करना, इसके मार्गदर्शक देना, बस इसको ध्यान रखिएगा। और हाई फॉरवर्ड कमेटी के द्वारा विभिन्न स्तर पर पहचान जाने वाले प्रतिभा खिलाड़ी को 8 वर्ष तक 5 लाख रुपया प्रति वर्ष वित्तीय सहायता प्रदान करना। मतलब क्या है, 8 वर्ष तक जो है आपको 5 लाख रुपया प्रति वर्ष, यानी टोटल 8 वर्ष में 40 लाख रुपया जो है भारत सरकार आप पे खर्च करेगी और आप जो है इस प्रतिभा का हिस्सा बनिए खेलो इंडिया। तो ध्यान रखिएगा खेलो इंडिया ये भी इंपॉर्टेंट है और प्रधानमंत्री का एक बहुत ही सराहनीय कदम है, इसलिए ये भी जो योजना वो चर्चा में है। नेक्स्ट योजना की तरफ चलते हैं, स्टार्टअप इंडिया। ये क्या है? इसकी शुरुआत 2016 में हुआ था, बस डेट याद रखना है। नोडल मंत्रालय वाणिज्यिक और उद्योग मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ध्यान रखना है। लेकिन क्रियान्वयन एजेंसी औद्योगिक नीति और संवर्धन विभाग के द्वारा इसका उद्देश्य क्या है, ये उद्देश्य थोड़ा सा याद रखना, कब शुरुआत किया तो उद्देश्य क्या है, तो नवाचार और स्टार्टअप को प्रोत्साहन हेतु मजबूत इकोसिस्टम को बनाना है और अस्थायी आर्थिक विकास को बढ़ावा देना है, रोजगार के अवसर को बढ़ाना है। और इसका लाभ क्या है, तो बौद्धिक संपदा से जुड़ी सेवाओं संसाधन तक संसाधन तक पहुंच प्रदान करना है। और इसके साथ साथ में सात वर्ष में कुल सात वर्ष में से तीन वर्ष का मुनाफा आयकर मुक्त व्यापार के ना चलने पर 80 दिन तक कारोबार बंद कर सकेंगे। मतलब क्या, इसका स्टार्टअप इंडिया का क्या है, शुरुआत 2016 में हुआ था, इसको ध्यान रखना है। इसका उद्देश्य क्या है, नवाचार और स्टार्टअप को प्रोत्साहन हेतु मजबूत इकोसिस्टम बनाना है। और साथ साथ में इसका जो लाभ है वो शुरू करने के लिए यहां तक बौद्धिक संपदा से जुड़ी सेवाओं, संसाधन तक पहुंचाने का प्रदान करना, स्टार्टअप का शुरू करने हेतु सात वर्ष में से पांच वर्ष तक मुनाफा जो है आयकर मुक्त होगा। मतलब सात वर्ष में पांच वर्ष तक जो है आयकर मुफ्त आप रहेंगे और साथ साथ में व्यापार ना चलने पर अस्सी दिन का कारोबार बंद कर सकेंगे। ये चीज को है और ध्यान रखिएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आते हैं प्रधानमंत्री जन औषधि योजना। ये क्या नवंबर 2016 में इसकी शुरुआत की गई और इसका नाम बदलकर प्रधानमंत्री जन औषधि परियोजना कर दिया गया। पहले इसका नाम था प्रधानमंत्री जन औषधि योजना, इसका नाम बदलकर कर दिया गया था। रसायन और उर्वरक मंत्रालय के द्वारा औषधि विभाग के द्वारा सॉरी प्रशासित किया गया था। इसका क्रियान्वयन क्या था? जनता में जेनरिक दवाओं के प्रति जो है इसमें जागरूकता शुरुआत करना था। बस ध्यान रखना यही है कि जेनरिक दवाओं के प्रति जो है और उनकी योजना के तहत स्वास्थ्य देखभाल का मुहैया करवाना है। साथ साथ में सरकारी अस्पताल, चिकित्सा कॉलोनी, सरकारी भवन में इसके केंद्र खोलने पर अढ़ाई लाख रुपए का वित्तीय सहायता दिया जाएगा। अगर इसका केंद्र खोलते हैं तो कौन? तो प्रधानमंत्री जन औषधि योजना बहुत इंपॉर्टेंट है, हेल्थ से जुड़ा हुआ इशू है। 2016 में इसका शुरुआत की गई, किया गया था। आगे चलकर जन औषधि शुरुआत के आगे चलकर इसका नाम जो है प्रधानमंत्री जन औषधि परियोजना कर दिया गया, जो कि रसायन उर्वरक मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है, जिसका लक्ष्य जो होता है कि जनता को जेनरिक दवाओं के प्रति समझ और जागरूकता बढ़ाना है। और इसके लिए अगर अस्पताल, चिकित्सक कॉलेज या फिर सरकारी भवन का आप निर्माण करते हैं तो अढ़ाई लाख रुपए का वित्तीय सहायता दी जाएगी सरकार की तरफ से। नेक्स्ट आते हैं सुकन्या समृद्धि योजना। ये क्या है? इसकी शुरुआत है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के अंतर्गत। इसका मकसद क्या है? बेटू बेटी हेतु छोटी सी योजना और बेटी की शादी और पढ़ाई की आर्थिक समर्थन जो है इसकी सहयोग करना है। इसके तहत अढ़ाई सौ रुपए की न्यूनतम राशि, ध्यान रखिएगा, अढ़ाई सौ रुपए की न्यूनतम राशि के साथ में दस वर्ष तक खाता खोला जा सकता है और एक माह में अधिकतम डेढ़ लाख रुपए का जमा कर सकते हैं। आप एक माह में अधिकतम कम से कम अढ़ाई सौ रुपया और अधिक से अधिक जो है आप डेढ़ लाख रुपया जमा कर सकते हैं और पंद्रह वर्ष तक इस राशि को जमा हो सकती है और खाता पोस्ट ऑफिस के कमर्शियल बैंक में हो सकता है और अधिकतम दो बच्चियों का खाता खोला जा सकता है। अधिकतम जो है सिर्फ दो बच्चियों का टारगेट है और बच्ची के 21 वर्ष होने पर खाता जो है मैच्योर करके जमा राशि जो है अधिकतम जो एक्ट है अठारह सौ इक्यासी के धारा पीयूसी के तहत जो है सरकार नहीं को सरकार को नहीं देना। तो देखिए इसमें जो है इंपॉर्टेंट क्या सुकन्या, ये जो है ये किसके अंतर्गत हुई? तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। एक तो ये याद रखना है, ये जो योजना है बेटी के शादी और पढ़ाई दोनों के लिए है, ध्यान रखिएगा। और इसके तहत अढ़ाई सौ रुपये में आप दस वर्ष तक की अवधि तक इसका खाता खोला जा सकता है और अधिकतम डेढ़ लाख रुपया जमा किया जा सकता है, पंद्रह वर्ष की राशि में हो सकती है। इसका खाता पोस्ट ऑफिस या कमर्शियल बैंक में खोला जा सकता है और अधिकतम दो बच्चों के लिए खाता खोला जा सकता है और बच्चियों के 21 वर्ष से होने पर खाता मैच्योर हो जाएगा। बस ये आपको याद रखना है।
नेक्स्ट आते हैं प्रधानमंत्री आवास योजना, ये भी इंपॉर्टेंट है। जैसे अपनी जिंदगी के लिए स्वास्थ्य जिस तरीके से इंपॉर्टेंट है उसी तरीके से आवास भी इंपॉर्टेंट है। तो प्रधानमंत्री आवास योजना पी में यानी कि जून 2015 से इसकी शुरुआत की गई थी, ये भी इंपॉर्टेंट है। प्रधानमंत्री आवास योजना का शुभारंभ हुआ था। इंदिरा आवास योजना अप्रैल 2016 को पीमे के पुनर्गठन कर दिया। जो इंदिरा आवास योजना था उसको प्रधानमंत्री आवास योजना में बदल दिया गया था अप्रैल 2016 में ही, जब इसकी शुरुआत की गई थी। पीमे ग्रामीण, ये ग्रामीण विकास मंत्रालय के अधीन है, ध्यान रखिएगा। प्रधानमंत्री आवास योजना जो है ग्रामीण विकास मंत्रालय के अधीन है और प्रधानमंत्री शहरी, ये शहर आवास और शहरी गरीबी उन्मूलन मंत्रालय के अंतर्गत अधीन है। पीमे शहरी 2020 तक सभी बेघरों को पक्का सुलभ करवाना, यानी कि शहरों में 2020 तक जो कि टारगेट लक्ष्य पूरा हो चुका है, इसलिए ये चर्चा में है, एकदम ध्यान रख लीजिए, जितना बेहतरीन तरीके से समझ सकते हैं समझ लीजिए। 2020 में इसका टारगेट था शहरी का, वो कि हर बेघर को जो है पक्का जो है घर दिया जाना। लक्षित अभ्यर्थी जो है 3 लाख तक की वार्षिक आय वाले और आर्थिक दृष्टि से कमजोर, मतलब क्या है 3 लाख तक की ही एक साल की उनकी कमाई है और आर्थिक दृष्टि से कमजोर है। साथ साथ में 3 से 6 लाख तक की वार्षिक आय वाले को निम्न आय के वर्ग में रखा गया। 6 से 12 आर्थिक आय वाले को जो है वो, वो जो है एम आई जी के अंतर्गत रखा गया मीडियम में। तो अठारह सौ बारह से अठारह लाख तक के वार्षिक आय वाले को एम जी टू में इनको रखा गया। तो प्रत्येक लाभार्थी को 1 लाख से अढ़ाई लाख रुपए तक का केंद्रीय सहायता इसमें दिया जाएगा। पी में ग्रामीण जो है 2022 तक बेघरों को कच्चा मकान देना, शहरी को 2020 तक इंपॉर्टेंट है और जो ग्रामीण है उसको 2022 तक। देखिए है बहुत कुछ, लेकिन जो बातें मैं बता रहा हूं बस उसी पे आपको फोकस रखना। शहरी के 2020 तक प्रत्येक बेघर को जो पक्का मकान देना है और ग्रामीण को 2022 तक प्रत्येक को पक्का मकान देना है, इस चीज को आपको ध्यान रखना। और इसमें केंद्र और राज्यों के माध्यम से आवास सहायता योजना जो मैदानी क्षेत्र है उसमें साठ इस टू चालीस, यानी कि साठ सौ रुपये में साठ रुपया जो है केंद्र देगा और चालीस रुपया राज्य देगा जो इस योजना के अंतर्गत। और पूर्वोत्तर जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड में नब्बे दस है, यानी कि नब्बे रुपया जो है वो केंद्र देगा और दस रुपया इसमें राज्य देगा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। दीनदयाल अंत्योदय योजना ये क्या है? इसकी शुरुआत सितंबर 2014 में की गई थी। क्या था ये? राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन और राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन का एक एकीकरण था। इसका मंत्रालय जो है आवास और शहरी गरीबी मंत्रालय के अंतर्गत किया। उद्देश्य क्या था? कौशल विकास और अन्य उपायों के माध्यम से आजीविकाओं के अवसर में वृद्धि करके शहरी और ग्रामीण गरीबी को कम करना था। और इस मिशन के तहत जो है शहरी ग्रामीण सशक्तिकरण कुशल बनाने के लिए 15 से अठारह हजार रुपए का प्रावधान इसमें किया गया है। और साथ साथ में सामाजिक वित्तीय जरूरत को ज्यादा ध्यान रखते हुए स्वयं सहायता समूह के सदस्यों को प्रत्येक समूह को दस हजार का प्रारंभिक समर्थन दिया जाएगा। बस इसमें इतना ही इंपॉर्टेंट है। और साथ साथ में व्यक्तिगत परियोजना के लिए दो लाख रुपए तक का ब्याज सब्सिडी और समूह उद्यमियों के लिए दस लाख रुपए तक का ब्याज सब्सिडी प्रदान की जाएगी। नेक्स्ट है मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना, ये भी इंपॉर्टेंट है। ये कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया। इसका आदर्श वाक्य क्या है? स्वास्थ्य धरा खेत हरा। ध्यान रखिएगा, स्वस्थ धरा खेत हरा। अब इस योजना के प्रारंभ से अगले तीन वर्षों तक चौदह करोड़ मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना जारी करना था और इस कार्ड में बारह मापदंड शामिल है। ध्यान रखिएगा, बारह मापदंड। इसका उद्देश्य क्या है? खेत की तो किसानों के खेतों में पोषक तत्वों के संतुलित मात्रा और उर्वरक खाद का प्रयोग की जानकारी प्रदान करना है। साथ साथ में रासायनिक उर्वरक पर निर्भरता को कम करना है, किसानों की कृषि लागत को कम करते हुए उत्पादकता में वृद्धि करना है और किसानों के फसल के चयन के साथ साथ में भूमि उपयोग के प्रति जागरूकता बढ़ाना है, सिंचाई जल मितव्ययी उपयोजना को सुनिश्चित करना, ये सब पॉइंट ध्यान रखिएगा। प्रथम चरण में 2015 से 17 10 करोड़ का कार्ड वितरण करना था जो कि समाप्त हो चुका है। द्वितीय चरण 17 से 19 तक है, 4.7 करोड़ कार्ड वितरण करना था, ये डेट आप ध्यान रखिएगा। और साथ साथ में इस कार्ड के उपयोग करते हुए हैदराबाद के द्वारा मृदा उर्वरता मूल्यांकन पोषक तत्व के मानचित्र किया जा रहा है। 2022 तक जो है किसानों के आय को दुगना करने का लक्ष्य इस कार्ड में अहम भूमिका है। 2022 आने वाला 2020 हो गया, इंपॉर्टेंट है। इसका लक्ष्य लाने का सिर्फ यही था, 2022 तक के किसानों के आय को दुगना करना है। नेक्स्ट है विद्यांजलि योजना, इसकी शुरुआत 2016 में की गई थी, मानव संसाधन विकास मंत्री स्मृति ईरानी ने की थी, जो कि बच्चों के बीच पढ़ने की आदत को विकसित करना है, क्योंकि शिक्षा बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर bpsc में भी ले लीजिए तो शिक्षा के प्रति अलग बात है, सरकार में जागरूकता नहीं है, लेकिन ये पता तो जरूर है कि जब तक शिक्षित समाज नहीं होगा, जब तक शिक्षित राज नहीं होगा, जब तक शिक्षित परिवार नहीं होगा, वो परिवार का, वो राज्य का विकास संभव बिल्कुल भी नहीं है। तो इसमें था कि बच्चों को पढ़ने की आदत विकसित करना, साथ साथ में स्कूल और कॉलेज के स्तर पर रीडिंग कल्चर का विकसित करना है। सर्व शिक्षा अभियान के समग्र तत्वाधान के इस योजना का क्रियान्वयन करना, और ये एक स्कूल स्वयंसेवी कार्यक्रम है। प्राथमिक विद्यालय के समुदाय और निजी क्षेत्र के भागीदारी बढ़ाने हेतु इस संसाधन विकास मंत्रालय ने इस स्कूल और स्कूल शिक्षा को साक्षरता विभाग का एक पहल बताया। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, विद्यांजलि योजना 2016 में लाया गया था, जो कि मानव संसाधन विकास मंत्री स्मृति ईरानी के द्वारा शुरू किया गया था। और इसमें जो था कि बच्चों के बीच पढ़ने की आदत को विकसित करना था। चलिए नेक्स्ट में आते हैं प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान। ये भी इंपॉर्टेंट 2016 में इसको लॉन्च किया गया था। डेट तो याद ही रखिएगा, क्योंकि आप पीसीएस का तैयारी कर रहे हैं या फिर वनडे का exam की तैयारी कर रहे हैं तो फैक्ट अगर पता है तभी आपका सही हो पाएगा। इसलिए डेट जो भी बता रहा हूं एकदम ध्यान से सुनिए। नेक्स्ट है प्रावधान क्या है, प्रत्येक माह में आठवीं तारीख को सभी गर्भवती महिला प्रसव पूर्व देखभाल प्रदान करना है और सुनिश्चित किया गया। तो ध्यान रखिएगा प्रत्येक जो है आठवीं तारीख को, ये इंपॉर्टेंट है, किसमें है तो गर्भवती महिला, जो महिला मां बनने वाली है, इनकी देखरेख करना और सरकारी स्वास्थ्य केंद्र पर उनकी गर्भावस्था की दूसरी और तीसरी तिमाही, तिमाही मतलब तीन महीने में अवधि के दौरान प्रसव पूर्व जो है देखभाल करना और न्यूनतम पैकेज उन्हें प्रदान करना हर तीन महीने पे, क्योंकि नौ महीने में कोई महिला जो है मां का रूप धारण करती है तो इन नौ महीने में तीन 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 महीने यानी तिमाही जो होगा वो तीन होगा और इन तीन महीना में उन्हें जो न्यूनतम पैकेज दिया जाएगा। इसका उद्देश्य क्या है तो प्रसव पूर्व जांच के दौरान देखभाल की गुणवत्ता को सुधारना और देश में तीन करोड़ से अधिक गर्भवती महिला के प्रसव पूर्व देखभाल की जानी चाहिए और गुणवत्तापूर्ण सुनिश्चित करने के लिए इस योजना की शुरुआत की गई थी। और इस योजना, इस सेवाओं को शहरी और ग्रामीण दोनों क्षेत्रों में निर्धारित सार्वजनिक स्वास्थ्य केंद्रों पर उपलब्ध कराया जाएगा। गर्भवती महिला को मदर चाइल्ड प्रोटेक्शन कार्ड, ध्यान रखिएगा मदर चाइल्ड प्रोटेक्शन कार्ड तथा सुरक्षित मातृत्व पुस्तक भी दी जाएगी। नेक्स्ट है नेशनल पेंशन सिस्टम यानी कि एनपीएस, ये एक पेंशन है, यह सहनिवेश योजना जिसकी शुरुआत 2004 में की गई है। ध्यान रखिएगा पेंशन का सिस्टम और पेंशन के लिए रोज दिन हंगामा हो रहा है हमारे देश में, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इस योजना का नियमन pension fund regulating development authority द्वारा किया जाएगा। आवेदन करते समय आवेदन करते समय पंद्रह पंद्रह से साठ वर्ष तक का कोई भी निवासी या गैर निवासी भारतीय एनपीएस से जुड़ सकता है। इसमें सब्सक्राइबर किसी भी वित्तीय वर्ष में किसी भी समय अंशदान कर सकता है और वह इस योजना का लाभ ले सकता है। चलिए नेक्स्ट आते हैं सतत विकास प्रकोष्ठ, ये क्या है? सस्टेनेबल डेवलपमेंट। इसकी शुरुआत कोयला मंत्रालय के द्वारा देश में पर्यावरण अनुकूल खनन का प्रोत्साहन हेतु करना, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। पर्यावरण के प्रति आज लोगों का, हमारी सरकार का, हमारी पूरी दुनिया का जो है पर्यावरण के अनुकूल जो है रवैया बदल चुका है। अब पर्यावरण बचाना है तभी हम सुरक्षित रह सकते हैं। इसमें क्या है, कोयला खानों को बंद करने से जुड़ी पर्यावरण चिंता को जो है निपटने में मदद मिलेगी। यानी कि कोयला खान जब तक बंद नहीं होगी, जीवाश्म ईंधन जब तक बंद नहीं होगा, तब तक पर्यावरण को स्वच्छ करने की हमारी सोचना भी निरर्थक है। इसका उद्देश्य क्या था कि वर्तमान और भविष्य की पारिस्थितिक तंत्र सेवाओं के लिए खनन के प्रतिकूल प्रभाव को न्यूनतम करना, जो खनन हो रहा है उसको जो है कम से कम किया जाए, जिससे हमारा पर्यावरण जो है स्वस्थ रह सके और खानों को उचित पुनर्वास के लिए वैश्विक सर्वोत्तम प्रावधानों को अनुरूप दिशा निर्देश समुच्चय विकसित करना है। अटल भूजल योजना, ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती के अवसर पर शुभारंभ किया गया था। इसमें सात राज्यों में शुरुआत की गया था, गुजरात, हरियाणा, कर्नाटक, मध्य राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र में। ध्यान रखिएगा, शुरुआती जो है सात राज्यों में शुरू किया गया था। तो अगर आप राजस्थान यानी आरजेपीसीएस का दे रहे हैं, एमपीपीसीएस का दे रहे हैं, यूपीपीसीएस का दे रहे हैं या फिर एमपी पीसीएस का दे रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पांच वर्ष में 2020 से 2021 और 2024 से 2025 तक का इसका लक्ष्य रखा गया है। अब इसका योगदान क्या है? 50% तक विश्व बैंक ऋण देगी, लगभग 3000 करोड़ रुपए, और शेष 50% नियामक बजट के रूप में इसे प्रदान करना। उद्देश्य क्या है? भूजल प्रबंधन हेतु संस्थागत जो है ढांचे को मजबूत करना है। भूजल को क्या करना? मजबूत करना। और आज के डेट में जल ही जीवन है, जल से आप खिलवाड़ नहीं कर सकते हैं और इसके लिए जो है पूरी दुनिया सजग और सतर्क है। जल जीवन मिशन ये क्या है? केंद्रीय वित्त कॉर्पोरेट मंत्रालय मंत्री निर्मला सीतारमन ने केंद्रीय बजट 2015-20 में, सॉरी 2019-20 में, सॉरी 2019-20 में जल जीवन मिशन का ऐलान किया था। इस हेतु हर घर नल, ये जो हमारा बिहार में नीतीश सरकार ने ये शुरुआत किया था उसी के अनुरूप जो है किया गया था, जिसका नाम रखा गया था जल जीवन मिशन। और यहां पे जो था हर घर नल, जिसमें था कि हर लोगों को जो है स्वच्छ पानी पिलाया जा सके। अब इसके अंतर्गत जो है अढ़ाई सौ जिलों में फंसे हुए पंद्रह सौ बिरानवे ब्लॉक की पहचान की गई और उद्देश्य है 2024 तक, ध्यान रखिएगा टारगेट 2024 तक भारतीयों को सुरक्षित और पर्याप्त पेयजल जो है उपलब्ध करवाया जाए पाइप के द्वारा। नेक्स्ट है one pension one ration card, ये क्या इसकी शुरुआत उपभोक्ता मामला और खाद्य सार्वजनिक वितरण मंत्री श्री राम विलास पासवान के द्वारा शुरू की गया वन पेंशन वन राशन। इसकी शुरुआत जो है जून 2020 में पूरे भारत में लागू हुआ। बहुत इंपॉर्टेंट है। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और महाराष्ट्र में शुरू की गई और अंतर्राज्यीय राशन कार्ड पोर्टेबिलिटी से जोड़कर इसकी शुरुआत की गई थी। नोडल मंत्रालय खाद्य और जो है सार्वजनिक वितरण विभाग है। इसका उद्देश्य क्या था? सबसे बड़ा खाद्यान्न सुरक्षा कार्यक्रम को जो है प्रभावशाली बढ़ाने हेतु राष्ट्रव्यापी राशन कार्ड यानी कि पोर्टेबिलिटी नेटवर्क तैयार करना था। सभी राज्यों में पीडीएस लाभार्थी के वितरण के लिए केंद्रीय पोर्टेबिलिटी का एकीकृत करना था और साथ-साथ में जो राशन पोर्टेबिलिटी है, राशन कार्ड के अंतर्राज्यीय पोर्टेबिलिटी का मतलब यह होता है, अंतर्राज्यीय पोर्टेबिलिटी का मतलब ध्यान रखिएगा कि किसी राज्य के पंजीकृत राशन कार्ड धारक किसी राज्य के सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत स्थापित राशन की दुकान में अपने कोटे का सामान खरीद सकता है। आप अगर किसी दूसरे राज्य के हैं, आपके पास में कार्ड है, तो आप किसी दूसरे राज्य में भी जाके इसका फायदा उठा सकते हैं पीडीएस का। तो दोस्तों ये जो थी हमारी पूरी भारत सरकार की योजना थी। अगर योजना आपसे क्वेश्चन आएगा तो इससे बाहर एक भी क्वेश्चन किसी भी exam में नहीं पूछेगा।
उसके बाद भी अगर लगता नहीं इससे क्या होगा और पढ़ना, तो पढ़ लीजिए, हमें क्या जाता है। आप जितना ज़्यादा पढ़िएगा उतना ज़्यादा कंफ्यूज होइएगा। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो हमें ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो आपको किस पे चाहिए वो भी बताइएगा और साथ साथ में हमें कमेंट दीजिएगा आपको ये वीडियो अच्छा लगा या नहीं लगा। Thank you.